किसान आंदोलन के चलते शहीद हुए किसानों के लिए यूनियन के हर जिला मुख्यालय पर श्रद्धांजलि सभाएं आयोजित की गई हैं। आपको बता दें कि किसानों के अधिकार के लिए जो किसान शहीद हुए उनको श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। भारतीय किसान यूनियन द्वारा राष्ट्रीय नेताओं के आह्वान पर पूरे देश में यह सभाएं आयोजित की गई हैं। करनाल के किसान यूनियन भवन में एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें शहीद किसानों को पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई एवं उनकी कुर्बानी को याद किया गया। इस अवसर पर जिला अध्यक्ष सेवा सिंह आर्य ने बताया कि किसानों के अधिकारों के लिए जिन किसानों ने कुर्बानी दी है उनको हमेशा याद किया जाएगा और आने वाली पीढ़ियां उनको याद रखेगी। इस अवसर पर उन्होंने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि यह सरकार तो अंग्रेजों से भी क्रूर सरकार है, क्योंकि किसान नेता सर छोटू राम द्वारा जब अंग्रेजों के समय आंदोलन किया गया था तो उन्होंने भी किसानों की बात मान ली थी, क्योंकि सर छोटू राम ने अंग्रेजों को धमकी दी थी कि वह खड़ी फसल को जला देंगे, जिससे भयभीत होकर अंग्रेज भी अपना फैसला वापस लेने के लिए मजबूर हो गए थे। परंतु नरेंद्र मोदी सरकार अंग्रेजों से भी क्रूर सरकार है, जो इतनी भयंकर ठंड में किसानों के दर्द को नहीं समझ रही और अपने राजघाट पर पड़ी हुई है। उन्होंने कहा कि किसानों के प्रति जो श्रद्धांजलि सभा की गई है उसे उनके परिवारों को हौसला मिलेगा और अपने हक की लड़ाई के लिए लड़ रहे किसानों को और बल मिलेगा।
अरे सब क्या कहेंगे, आज श्रद्धांजलि दी जा रही किन लोगों ने?
देखिए, कहना तो क्या था, कहना तो बड़े दुख की बात है कि हमारे मतलब इस आंदोलन में चालीस किसान शहीद हो गए और सरकार को अभी तक जूं तक नहीं रहेंगी। तो आज हमने अपने उन किसानों को, जिन किसानों ने मतलब हमारे अधिकार के लिए, किसानों के हक के लिए अपना जीवन ही ख़त्म कर लिया, और आज हम उन सबको मिलकर के यहाँ श्रद्धांजलि दे रहे हैं ताकि उनकी आत्मा को शांति मिले, उनके परिवार को थोड़ी ताकत मिले कि किसान सारा उनके पीछे खड़े रहेंगे। जहाँ भी जो ज़रूरत पड़ेगी उन्होंने, तो किसान हमेशा उनका मतलब उनके सहयोग करेंगे, उनके परिवारों का सहयोग करेंगे। और आज का जो किसान शहीद हुआ है <clears throat> उसके ही उन किसानों की शहादत को पूरा हिंदुस्तान याद करेगा, याद करता रहा है। पिछले भी जो किसान शहीद हुए हैं हमारे, आज तक उनकी सबकी मेले लगते हैं और शहीदों के उन्हीं के परिवारों के घरों पर मेले लगेंगे जिनके घर दूसरों के लिए कुछ उजाला करते हैं। अपने लिए दुनिया मरती है, अपने लिए दुनिया ख़त्म हो जाती है, लेकिन दूसरों के लिए मरना एक शहादत का काम होता है। तो इन किसानों की शहादत को हम किसान लगातार याद करते रहेंगे जब तक ये संसार चलेगा, आगे आते रहेंगे और चलते रहेंगे और इनकी याद में इसी प्रकार से श्रद्धांजलि सभाएं होती रहेंगी।
कहीं ना कहीं सरकार जिद पर अड़ी हुई है, अड़ियल रवैया अपना रही है।
देखिए, सरकार का <coughs> सरकार जो है वो बिल्कुल जिद पे अड़ी हुई है। ये नहीं पता हमें उन्होंने पूंजीपति के दलाल दलाली के हिसाब से अड़ी हुई है या क्या के हिसाब से अड़ी हुई है, लेकिन ऐसा प्रधानमंत्री, ऐसा क्रूर प्रधानमंत्री हमने आज तक नहीं देखा कि अपने किसानों के साथ आकर के कोई बात कर ले। क्योंकि अंग्रेज़ भी ऐसे थे कि अंग्रेज़ों में एक बार गेहूं की लड़ाई हो गई थी, गेहूं पे वो बोल रहे थे, छोटू राम ने एक बार ये कहा था कि मैं इस गेहूं को जलवा दूंगा, तो उसी टाइम उन्होंने पूरे देश के किसानों के साथ बात करके उसकी बात मान ली थी। लेकिन आज के प्रधानमंत्री जो कि इस देश के में ही पैदा हुए हैं, इसी देश के रहने वाले हैं और अपने देश की जनता को भी नहीं पहचान पाते, अपने जनता का बात भी नहीं सुन पा रहे हैं, तो ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा। और वो कहते हैं कि किसान बात नहीं करना चाहते। किसान हमेशा बात करने के लिए तैयार हैं। किसान एक पंचायती संगठन है, भारतीय किसान यूनियन पंचायती संगठन है, और उन्होंने कभी भी आज तक ये नहीं कहा कि हम पंचायत में नहीं बैठेंगे। जब वो पंचायत में बुलाएंगे जब बैठेंगे, अन्यथा वो ऐसे बताओ किसके बारे में कहाँ जा कर के बैठेंगे। बात जो जब बात करते हैं तो वो बात कुछ न कुछ बदल लेती है, क्योंकि सरकार का काम है, तंत्र का काम होता है कि बातों को बदल दिया जाए, फेर दिया जाए। इसीलिए मतलब किसानों के साथ उनकी बातचीत नहीं हो रही।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.